सर क्या नाम हुआ पंडित जी आपका?
मेरा आचार्य धीर शांतदास। आचार्य धीर शांतदास।
आचार्य धीर शांत दास जी, आपसे सवाल सीधे तौर पर, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने वर्षों के बाद राम मंदिर बनाया, भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा की, तो एक तो पहले आपसे एक जवाब चाहेंगे कि राम मंदिर बनने के बाद क्या वो एक राजनीतिक प्रोपेगेंडा था या लोगों के विश्वास के हिसाब से राम मंदिर की स्थापना की गई, और क्योंकि वक्त वो जो था वो ठीक चुनाव से पहले का था।
देखिए, <clears throat> जो लोग भगवान राम को सांप्रदायिक दृष्टि से देखते हैं वो लोग अज्ञानी हैं। भगवान श्री राम, कृष्ण, शिव, इस धरा धाम के, इस भूमि के वो लोग प्रवर्तक हैं। उन्हीं के नाम से ये भारतवर्ष जाना जाता है। वो हमारे सांस्कृतिक पुरोधा हैं। अगर हम उनका मंदिर बना रहे हैं तो हम आने वाले अपनी जो हमारी नई पीढ़ी है, हम उनको संस्कारित करेंगे। अगर राम के गुण प्रत्येक बालक में होंगे तो माता पिता का सम्मान करेगा, भाइयों से प्रेम करेगा, नशा नहीं करेगा, देश का रक्षा करेगा। तो ये राम मंदिर बनने से जब हम लोग राम के दर्शन करने जाएंगे तो उनके चरित्र को अपने अंदर उतारेंगे। तो ये कोई हिंदू या मुसलमान सिख का विषय नहीं है, राम तो पूरे भारत के आराध्य हैं।
जी बिल्कुल, ये प्रश्न मैंने आपसे इसलिए पूछा क्योंकि राम मंदिर का वक्त को लेकर के मैंने आपसे बात की। राम तो आराध्य हैं, सबके आराध्य हमेशा रहेंगे, लेकिन जो वक्त था वो ठीक चुनाव से पहले था। और ये सवाल मैं इसलिए कर रहा हूँ चूँकि हमारे सनातन धर्म में चार जो होते हैं वो आचार्य होते हैं, ठीक, शंकराचार्य होते हैं, और उन चारों शंकराचार्य ने मना कर दिया कि राम मंदिर में मुहूर्त गलत था।
शंकराचार्य।
अब मेरे समझ में ये नहीं आया, ये आप समझाइए हमारे दर्शकों को कि आचार्य सही बोल रहे थे, शंकराचार्य सही बोल रहे थे, या जो राजनीतिक पार्टी ने तय कर लिया कि अब इसी समय प्राण प्रतिष्ठा होनी चाहिए वो सही बोल रहे थे।
देखिए, सब अपनी जगह सही थे। समझने का समय है कि मुहूर्त बिल्कुल ठीक था, केवल केवल घड़ी के देखकर चंद सेकंडों का मुहूर्त था उस समय, अभिजीत मुहूर्त था। और जो शंकराचार्य जी हैं वो अधिकतर मंदिरों के उद्घाटन वगैरह में नहीं जाते, उनका काम है धर्म की ध्वजा पताका को स्थापित करना, तो वो चारों कोने पर रहते हैं। दूसरी बात कि इसका जो मुहूर्त निकाला गया था वो बनारस के बहुत विद्वानों ने निकाला था। और कभी भी आप देखते हो कोई भ्रष्टाचारी पकड़ा जाता है या किसी का नोट पकड़े जाते हैं, वो यही कह देते हैं कि भाई इलेक्शन आ गए। भारतवर्ष इतना बड़ा है, कहीं ना कहीं इलेक्शन तो चलता रहता है। अब जो वो वन नेशन वन इलेक्शन की बात करते हैं तो भी रोड़ा अटकाते हैं। वो विरोधियों को तो विरोध करने का बहाना चाहिए, लेकिन वर्तमान में जो सरकार शासन प्रशासन चल रहा है वो बिल्कुल बहुत अच्छा चल रहा है। पूरे संसार में इस समय युद्ध चल रहा है, लोग मर रहे हैं, भूखे मर रहे हैं, और भारत संपन्नता की ओर आगे बढ़ रहा है। हम देख रहे हैं, हम खाली धार्मिक क्षेत्र में ही नहीं, हम आर्थिक क्षेत्र में देखें, हम राजनीतिक क्षेत्र में देखें, हम सामाजिक क्षेत्र में देखें, आज हमारे भारत के युवा विज्ञान में आगे बढ़ रहे हैं। आज हम लोग चंद्रमा पे पहुंच गए, सूर्य की तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं। आज हमारे बालक खेलों में आगे बढ़ रहे हैं। आज हमारे शहरों का, नगरों का, गांव का सड़क व्यवस्था, सफाई व्यवस्था, लाइट आपको खूब मिल रही है, और क्या प्रगति चाहिए?
जी, मैंने आपको बीच में टोका नहीं, लेकिन मैं इस मैंने सवाल इसलिए किया था किया था मुहूर्त का, क्योंकि मैं खुद गया था पुरी में निश्चलानंद जी से मिलने, और उन्होंने मुझसे खुद ये बात बोली थी, वो रिकॉर्डिंग्स हैं, वो खुद ये बात बोली थी कि वाकई में मुहूर्त ठीक नहीं था। और अगर प्रधानमंत्री जी जो खुद जा रहे हैं उसके एक गर्भगृह के अंदर प्राण प्रतिष्ठा करने, तो ये चीज़ भी ठीक नहीं है, इसीलिए हम नहीं जा रहे वहाँ।
देखिए, क्या शुभ नाम है आपका? रविशंकर दुबे जी, आप भी ब्राह्मण कुल से हैं और शंकराचार्य हमारे आराध्य हैं, ठीक है। तीन शास्त्रों को मैं आपसे वर्णन करता हूँ। कलयुग केवल नाम आधारा, सुमिर सुमिर नर उतरे ही पारा। यानी कि इस कलयुग में अगर भगवान का नाम ले कोई काम शुरू करते सारे मुहूर्त सिद्ध हैं। दूसरी बात भागवत में आ जाइए, कृत यद अध्याय तो विष्णु त्रेतायाम यजतो मखय द्वापरे परिचर्यायाम कलौता धरि कीर्तनाथ। कलयुग में हरि के कीर्तन करने से सारे कार्य क्या हो जाते हैं? सिद्ध हो जाते हैं। तीसरा आ जाए हम कली संतरणोपनिषद में, हरे नाम हरे नाम हरे नाम ईवा केवलम, हरे नाम हरे नाम हरे नाम ईवा केवलम कलेव नास्ते वनास्ते वगतिर अन्यथा। तो ये शास्त्र हमने तो लिखे नहीं थे, ये तो राम मंदिर से पहले लिखे हुए थे। इस कलयुग में वो सारे काम सिद्ध हैं जो आप भगवान का नाम लेकर करेंगे। अच्छा, दूसरी बात, एक बात सुनिए कि अगर मुहूर्त सिद्ध नहीं होता, ठीक है, तो एक छोटी सी बात है, शराब पीने वाले के लिए कोई मुहूर्त नहीं होता, जेब काटने वाले के लिए कोई मुहूर्त नहीं होता, चोर करने वाले के लिए कोई मुहूर्त नहीं होता। जब आप लोग अच्छा काम करते तो उंगलियां तो उठाते, क्योंकि हमेशा
हम और आप उंगली नहीं उठा रहे हैं, उंगली हम शंकराचार्य जी ने ये बात बोली है, मैं ये बोल रहा हूँ आपसे।
ये शंकराचार्य जी का वहां पर कोई रोल नहीं था। शंकराचार्य का काम है धर्म का पालन कराना, हमको धार्मिक शिक्षा देना। क्या करना है उनका काम? हमें धर्म ही बनाना। अच्छा, यहाँ मंदिर पहले से था, मंदिर तो बन ही नहीं रहा है, मंदिर तो ये समझ लीजिए उसको दोबारा सजाया संवारा जा रहा है। ये रामलला तो यहाँ प्रकट हुए हैं, इसलिए तो पांच वर्ष की अवस्था की मूर्ति लगाई गई, ठीक है। भगवान कभी जन्म नहीं लेते, भगवान क्या नहीं लेते, वो अजन्मा लेते। ये क्या करते, ये प्रकट होते, एपियर्ड not a worth, ये अपियर्ड करते, अपीयरेंस इनका होता है। और कहते हैं भिन्न भिन्न रूप में भगवान वो लेकर आते। आप देखते हैं कभी किसी की तबीयत खराब हो जाती है और उसके बालकों को डॉक्टर अच्छा इलाज कर देता, बोले भगवान का रूप बन के डॉक्टर आया। कोई किसी को बचा ले, बोले भगवान करो। भगवान का काम क्या है? हमारी रक्षा करना। भगवान का काम क्या है? हमारे अंदर बैठे ना। तो कहते हैं मन चंगा तो कठौती में गंगा, नहीं तो गंगा जमुना खूब ना आया, गया ना मन का मेल, और घर धंधों में फंसा हो जैसे हो कोल्हू का बेल। तो मुहूर्त भी बढ़िया है, भारत भी बढ़िया है, ठीक है। गलत शंकराचार्य जी भी नहीं है। अरे भाई, आज योगी और Modi का कोई घर वाला नहीं है, वो किसी घर वाले के नहीं करते, वो किसके लिए भ्रष्टाचार करेंगे? फिर भी लोग उनको छोड़ रहे हैं क्या? दो बात ध्यान रखनी है आने वाले हमारे सारे समाज को, ये सारा समाज खड़ा है, हमको राष्ट्रवादी और धर्मादित रहना है।
भारत माता की जय बोलनी है, ठीक है। सत सनातन धर्म इस भारत का आत्मा है। अगर यहाँ रहने वाला हर आदमी हिंदू है, वो पहले ना अपने को मुसलमान कहे, ना सिख कहे, ना ईसाई, ना बौद्ध। अमेरिका में रहने वाला अमरीकी कहलाएगा, पाकिस्तान में कहलाने वाला पाकिस्तानी कहलाएगा, चीन में रहने वाला चीनी कहलाएगा, फिर हिंदुस्तान में रहने वाला हिंदू क्यों नहीं कहलाएगा? तो जरा सी फर्क है। हम भारत माँ को अपनी माँ माने और बाकी जो हमारे सारे आराध्य हैं, सारे धर्म हमारे लिए बराबर हैं। हम जितनी श्रद्धा शंकराचार्य जी के लिए करते हैं, उतनी श्रद्धा हम अंबेडकर जी के लिए भी करते हैं। जितना हम मान भगवान श्री राम को देते हैं, उतना महात्मा बुद्ध को भी देते हैं हम। ये भारतवर्ष सारे धर्मों को संरक्षण देने वाला है, तभी तो सारे धर्म यहाँ आते। क्या पाकिस्तान में हिंदू अब आपको देखने को मिलता है क्या? अफगानिस्तान में हिंदू कहाँ गए, सिख कहाँ गए, जैन कहाँ गए? ये भारतीय संस्कृति की उदारता है, जियो और जीने दो। तो भारत जो सबका भार को धार धीरे से धारण करे, उसका नाम भारत है।
आचार्य जी, आपकी सब लोग बात सुनेंगे, इसलिए आपकी आपसे एक और बात पूछ लेंगे।
हाँ हाँ
अभी आपने बोला कि भारत में अगर हम लोग रह रहे हैं तो भारत माता की जय तो बोलना चाहिए, लेकिन कुछ दिनों पहले हमने आपने भी ये तमाम चीज़ें देखी होगी, अगर सामाजिक तौर पर आप जुड़े हों तो आपने देखा होगा कि कई मुस्लिमों को इस वजह से भी मारा गया, ज़बरदस्ती उनसे भारत माता की जय बुलवाया गया।
बिल्कुल,
तो क्या उनका संवैधानिक अधिकार नहीं है कि अगर उन्हें किसी चीज़ की इज्जत करनी है तो क्या वो बोल के ही बताएं? और दूसरी चीज़ ये है कि अभी जो हमने हल्द्वानी में देखा या कई जगह पर और हमने ये बातें देखी कि भाई एक मदरसे को तोड़ दिया गया, चौदह तारीख का इंतज़ार नहीं किया गया, उस दिन फाइनल रिजल्ट आने वाला था, सुनवाई होने वाली थी, नहीं वो किया गया। उसके बावजूद फिर जो मुख्यमंत्री जी आते हैं और कहते हैं कि जितने अवैध घर बने हुए हैं उन सबको भी तोड़ा जाएगा। तो क्या ये एक तरीका नहीं है घनी बस्ती में लोगों को हटा देने का, मिटा देने का? आपको नहीं लगता है कि ये थोड़ा सा धार्मिक उन्माद फैला देने का एक तरीका हुआ?
ने बिल्कुल ठीक कहा है। हर क्रिया की प्रतिक्रिया होती है। हमने उनसे कहा था कि आप हमारे राम मंदिर को तोड़ के बाबरी मस्जिद बनाएं, हमने उनसे कहा कृष्ण भूमि तोड़ के आप ईदगाह बनाएं, हमने उनसे काशी तोड़ के आप ज्ञानवापी मस्जिद बनाएं। क्या जहां पर आप घूम रहे हैं इस एरिया में दो मस्जिद हैं, तो विदुर जी के ज़माने में थी क्या? अवैध मदरसा हो या मस्जिद हो, ये लैंड जिहाद है कि पहले थोड़ी सी मजार बना दो, फिर थोड़ा सा वो बना दो, फिर वहां पर भोंपू लगा दो, जब जोर जोर से अजान होंगी तो लोग आसपास के भागना शुरू कर देंगे। अब रही बात, कुछ लोगों ने उनको मारा जिन्होंने क्या नहीं बोला भारत माता की। इससे पहले आपने I S I S का देखा कितना उन्होंने सिर कलम करके डाल दिया था, उन्होंने क्या करा था? वो तो कुछ भी नहीं कर रहे थे। वो कह रहे थे आप मुस्लिम धर्म मानो नहीं तो हम क्या करेंगे, आप काफिरों काट डालेंगे। कभी कभी कुछ जगह ऐसे लोग आ जाते हैं जो ऐसी घटना को कारित कर देते हैं जिससे सारा समाज क्या होता है, बदनाम होता है। अब रहा हल्द्वानी में बनभूलपुरा जो भी है, बनभूलपुरा, जब वो रेलवे की ज़मीन है तो आपने कब्जा करा।
चलिए मैं थोड़ा सा उसमें ऐड कर देता हूँ।
हाँ।
रेलवे की ज़मीन ऐसे पटरी है, दूसरी तरफ रेलवे की ज़मीन है और जो इस तरफ का इलाका है वो रेलवे की ज़मीन नहीं है।
हाँ, वो उत्तराखंड गवर्नमेंट की है, ठीक है। अब हम उस पर कब्जे करे हुए हैं। दो तरीके के लोग होते हैं, एक तो शरणार्थी, एक घुसपैठी है। आज शाहजहां से घुसपैठिया है, बांग्लादेशी, सब कुछ पता लग गया। उसने हमारी 500 से ज़्यादा महिलाओं के साथ बलात्कार करा। पहले तो घुसपैठिया नंबर एक अपराधी, उसके बाद सरकार उसको बचा रही है दूसरी। तो इसका मतलब क्या हुआ? फिर हमारे युवा में जोश क्यों नहीं आएगा? फिर हम लोग उसकी कृत्य के प्रतिक्रिया क्यों नहीं करेंगे? हमने साढ़े पाँच सौ साल इंतजार करा राम मंदिर का, नहीं हटाई मस्जिद, हमने हटाई। जब हमारे ऊपर अत्याचार करा, हमें जबरन परिवर्तन कराया गया, धर्म परिवर्तन, आज हम अपने वैभव में लौट रहे हैं। आज हम फिर पलट पलट के आ रहे हैं। आज फिर लोगों को याद आ रहा है मुस्लिमों को कि तीन पीढ़ी पहले हम हिंदू हिंदू थे। अब फिर यहाँ का एक विधायक मरगूब त्यागी लिखता है, कोई आदमी चौहान लिखता है। अब उनको पता लगने लगा कि हमारे बाप दादा क्या थे, हिंदू थे। कश्मीर में, पाकिस्तान में बहुत सारे हिंदू आज भी मुसलमान बन के रह रहे हैं और दुबका चोरी अंदर पूजा करते हैं। वो डरे हुए हैं। जब उनको पता लगेगा Modi जैसे, योगी जैसे शेर आ गए तो वो अपने निकल के बाहर आ जाएंगे। और आज बदल रही हैं। तो भारत का जो हिंदू है वो कभी सांप्रदायिक नहीं है, वो अपने घर में है। गलत वो लोग हैं जो यहाँ किराएदार बन के आए और मालिक बनना चाहते, घुसपैठिया बन के आए और कब्जा करना चाहते हैं। अरे भाई, तू घुसपैठिया था शाहजहां शेख, तू आके आराम से रहता, तू यहाँ आके पैसा कमाता है, नेता बनता है, फिर हमारी माता बहना बहनों की इज्जत से खेलता है, तो हिंदुओं का खून क्यों नहीं खोलेगा? ऊपर से ममता जी उसका क्या करी है सपोर्ट। पर यह लोग जय श्री राम का नारा लगाते हैं उसको भगाने के लिए। राक्षसों पे जब चढ़ाई करी बानरों ने क्या नारा लगाया? जय श्री राम। तो इधर राहुल कह रहे हैं कि राम राम कहते कहते तुम क्या हो जाओगे, मर जाओगे। राम राम कहेगा मरेगा तो वैसे सीधा जाएगा, सीधा भगवान के धाम जाएगा।
Rahul Gandhi तो खुद को शिव का भक्त बताते हैं सर।
नहीं है वो तो, उसका तो यही नहीं पता वो है कौन, वो पचरंगी खिचड़ी है।
हालांकि एक आपकी सारी बातें सही हैं, लेकिन एक दो बातें ऐसी हैं कि हमारे देश में कानून व्यवस्था है, संविधान है।
आप बोलिए ना।
हमारे देश में कानून व्यवस्था है, संविधान है।
देखिए मैं ऑलरेडी एलएलबी हूँ, आप बोलिए मुझसे कानून की बात करिए आप।
जी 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 कानून व्यवस्था है, संविधान है, और आपने कहा कि अगर उधर से ऐसी क्रिया होगी तो हमारे युवाओं का भी खून खौलेगा, तो ये फिर तो, ये तो संस्कृति के खिलाफ जाकर के बात हो गई। हमारे ये तो बदले की भावना वाली बात हो गई ना कि जैसा वो कर रहे हैं वैसे हम कर रहे हैं।
नहीं, कोई बदले की भावना नहीं है। देखिए कोई बदले
अभी आपने आईएसआईएस का नाम लिया था और आपने कहा कि वो ऐसा सर कलम कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, अगर हम भी उनकी तरह करेंगे तो हमें उनमें क्या फ़र्क रहेगा?
नहीं, हम ऐसे नहीं करें, हम पहले कोर्ट का इंतजार करते। हमने कितना मुकदमा लड़ाया राम मंदिर के लिए, पचास से मुकदमा लड़ा रहे हम। हम तो वापस करके पहले हाथ जोड़ो कहते भैया हमने तीन स्थान मांगे थे, हमें वापस दे दो, वो बोले नहीं देंगे, हमने कोर्ट से ले लिए। अब आज भी उनके लोग कहते हैं बाबरी मस्जिद, बाबरी मस्जिद, तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट तो वो करे ना, जिस कोर्ट को भगवान कह दिया कि राम का मंदिर है, ओवैसी आज को क्या बोलता है, वो कहता है बाबरी मस्जिद।
ओवैसी ने तो ये बोला है कि हम आखिरी मरते दम तक लोगों को बताएंगे भी, और अभी भी वो बाबरी मस्जिद ही है, वो उसका हमेशा हिसाब कहना है।
हाँ। तो फिर वो क्या पढ़ा लिखा नहीं है, वो वकील नहीं है, वो सांसद नहीं है, वो नहीं जानता कौन भारत के संविधान को। देखिए, जब ये लोग उकसाए वाली कार्रवाई करते हैं, एक छोटी सी बात है, एक छोटी बात है कि मैं आपसे कह रहा हूँ हट जाइए भाई साहब, हट जाइए भाई साहब, जब मैं दो बार आपको धक्का दूंगा तो एक बार आप भी दोगे कि क्या बात है भैया, क्यों? मैं उस समय आपसे ये नहीं कहूँगा कौन सी दफा चलेगी धक्का पे। अब ये भाई साहब खड़े, मैं इनके एक मारूं जोर से तो ये जाके पुलिस में नहीं जाएंगे, थप्पड़ मारा है कौन सी द-, ये फट से लट इनके जो हाथ में वो बजाएंगे कि तुमने मेरे क्यों मारा। तो जब हम शांति प्रिय हिंदू लोग हैं, अपने ही देश में अपने ही मंदिरों का, स्मारक का, अपनी भूमि का, हम, हम गंगा को शुद्ध करने की बात करें, लोग इसमें गाय के मांस के टुकड़े डाल रहे हैं, वो खड़े होकर इसमें पेशाब करें, तो ये हमें उकसाने वाली कार्रवाई हो गई। तो हमारा अब उसको गाय के टुकड़े फेंकते हुए देख के हमारा बच्चा क्या करेगा उसको, जब तक पुलिस को लाएगा जब तक वो क्या होगा, भाग जाएगा, उसको पकड़ेगा तो फिर ये हो जाएगा कि गो तस्कर समझ कर मुस्लिमों पे अत्याचार कर रहे हैं। अरे तुम गाय क्यों काट रहे हो? ना तुम गाय काटोगे ना तुम्हारे पर क्या होगा, झगड़ा होगा। तुम मानते नहीं, तुम चोरी छुपका काटते हो, तुम धार्मिक स्थलों पर क्या फेंक देते हो, मांस फेंक देते हो। आज अगर आप देखो साढ़े पाँच सौ साल से हमारी राजपुताना जो महिलाएं स्त्रियां थी अपनी इज्जत बचाने के लिए जौहर करती थी, करती थी जौहर, और ये लोग हमारी माता बहनों पे गलत निगाह रखते थे। आज भी वही चल रहा है, लव जिहाद, लैंड जिहाद। तो इसका मतलब ये सुधरने वाले नहीं है, तो हमें कुछ करना पड़ेगा।
आखिरी में एक कोई सौहार्द की बात भी बोल दीजिए, अब आप बड़ा एग्रेसिव हो गए, और एक कोई शांति का संदेश भी दे दीजिए पंडित जी।
देखिए, शांति का संदेश तो मेरा ऐसा है कि हमारे मुस्लिम वीर अब्दुल हमीद, अब्दुल कलाम आज़ाद, अर्थात वो मुस्लिम या हिंदू बन के रहें, हिंदुस्तानी, अगर वो लोग I S I Laden का, जरदारी का, इन लोगों को फॉलो करेंगे, इनको हीरो मानेंगे अगर वो, तो फिर हम उनको छोड़ने वाले नहीं हैं। सौहार्द ये है कि वो हमारे भाई बन के रहे, वो यहाँ के हमारे भाई बन के रहे। अगर वो आतंकवादियों का समर्थन करेंगे तो हम आतताइयों को नहीं छोड़ते, ये हमारे गीता में लिखा है। और बाकी मेरे प्रिय भाई हैं, मेरे अधिकतर जिगरी दोस्त सब मुस्लिम हैं, बड़े बड़े अच्छे मुस्लिम हैं, लेकिन वो सब अच्छे उसके हैं। लेकिन जो आतंकवाद की बात करेगा वो हमें बर्दाश्त नहीं है। जो भाईचारे की बात करेगा तो हम तो उसके लिए पहले भाई हैं।
तो क्या अभी फिर से अब जो ज्ञानवापी वाला मामला चल रहा है, तो यहाँ पर भी कुछ आपको मंदिर ही दिखाई दे रहा है?
हंड्रेड परसेंट मंदिर है, हंड्रेड परसेंट मंदिर है। मुजोरी करके आप नीचे पूजा करें, ऊपर नमाज पढ़ रहे हैं। एक छोटी सी बात है, जब मुस्लिम आतंकवादी वहां से आए तो अपने साथ मस्जिद तो लाए नहीं, अपने साथ कोई मस्जिद थोड़ी लाए, ना कोई बहू बेटी लेके आए थे वो अपने साथ, वो तो घोड़ों पे आए थे। उन्होंने हमारी माता बहनों को पकड़ा जबरदस्ती, उनके साथ बलात्कार करा। हम लोग इतने स्वाभिमानी थे कि जो लड़की हमारे मुस्लिम के साथ चली गई हमने उसको वापस नहीं लिया, फिर वो उनके बच्चों की माँ बनी, और ऐसे धीरे धीरे वो समाज बढ़ता रहा। ठीक है नहीं? तो हम इन आतंकवादियों को, अरे हमने औरंगज़ेब की नाम बदला, वो आतंकवादी था। हमने बाबरी मस्जिद बदली, आतंकवादी था। हमने और किसी के नाम तो नहीं बदले। हम आज भी ऐसे लोगों का सम्मान करते हैं जो मुस्लिम भारत के सेवा करते हैं, भारत माँ को अपनी माँ मानते हैं, उनको हम सेवा कर दे, देते हैं। आज भी आप देख लीजिए, बड़ी बड़ी जगह, बड़े बड़े अफसर, यहाँ के गृह मंत्री, यहाँ के राष्ट्र उपराष्ट्रपति मुस्लिम हो चुके हैं। और आज भी जगह जगह आप अगर देखोगे तो आईएएस, आईपीएस सब में मुस्लिम है, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होता। लेकिन हाँ, अगर कोई खाएगा भारत माँ की और गाएगा पाकिस्तान की तो उसे नहीं छोड़ा जाएगा। अभी नासिर हुसैन नाम का एक नेता जीता कर्नाटक में, उसके जीतने पे पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगते हैं। फॉरेंसिक लैब में जांच हो गई, वीडियो बिल्कुल ठीक है। तो पाकिस्तान में ऐसा क्या है जो जिंदाबाद करे हो, भूखे मर रहे हैं आज, हैं? वहाँ पाँच सौ छः सौ रुपये तेल बिक रहा है, काय का जिंदाबाद है भाई उसमें? वो आतंकवादी है, लुटेरे हैं, जेब कतरे हैं, उसका जिंदाबाद किस बात पे कह रहे हो आप? फिर आज वही अरब जहाँ पे हमारा मंदिर बनाया जा रहा है, तो इस, इसे भाईचारा कहते हैं कि वहाँ मुसलमान लोगों ने हमें जगह दी। हमने आज हिंदू समाज सारे संसार में प्रसिद्ध है कि हिंदू समाज का कोई भी मनुष्य ना चोर होता है, ना किसी की बहू बेटी पे इज्जत डालता है, इसलिए सारे देश के लोग हिंदुओं को बुलाते हैं और उनका सम्मान करते हैं। लेकिन आज भी कभी-कभी देखोगे आप मुस्लिमों को संदेह की दृष्टि से देखा जाता है। तो मैं अपील करता हूँ मुस्लिम भाइयों से कि अपने ऊपर से आतंकवाद की छवि को हटाएं, वो भी उदार बने, वो भी सूफी संत बने, और हम हिंदू उनको गले लगाने को तैयार हैं। अगर वो उदारता के साथ रहेंगे, आतंकवाद के साथ रहेंगे तो हम उनको स्वीकार नहीं करेंगे, क्योंकि हम 500 साल से झेल रहे हैं उनको। अब हमारी बर्दाश्त की सीमा क्या हो गई, अब ख़त्म हो गई। अब हम किसी भी आतंकवादी को बख्शने के मूड में बिल्कुल नहीं। और यही काम योगी, Modi और धामी कर रहे हैं, यही काम विश्व शर्मा कर रहा है। अरे उसने 11-12 साल की लड़की का विवाह को अगर अवैध बता दिया तो तुम कह रहे हो कि शरीयत के खिलाफ जा रहा है। क्या 11-12 साल की लड़की शादी के लायक होती है क्या? क्या संविधान में 18 साल 21 साल नहीं लिखा? तो संविधान में उस समय आगे क्यों बंद हो जाती है, फिर शरीयत क्यों आगे आ जाती है? दोनों हाथों में लड्डू, जहाँ फायदा मिल लिया वहाँ संविधान को पकड़ लो, जहाँ वो मिल लिया तो अपना शरीयत पकड़ लो। तो ये कम चलने वाला नहीं, ये देश संविधान से ही चलेगा। 18 साल में शादी होगी तो 18 में होगी, उससे पहले वो तो उठा के बंद कर देगा। उसने साफ कहा विधानसभा में शर्मा ने कि मैं जब तक मैं जिंदा हूँ एक बच्चे की शादी नहीं होने दूंगा। तो फिर तो इसमें क्या गलत कह दिया उसने? अगर धामी ने यह कह दिया कि मैंने 3000 मजारे तोड़कर जब उसको अंदर खुदवाया तो उसमें एक भी हड्डी नहीं निकली। अगर आपका यहाँ पे सूफी दफना हुआ था तो कुछ तो उसमें होता, ठीक है। तो इसका मतलब ये तो कब्जा करने का तरीका है। और हम लोग देखते हैं कि मजार देख के हम हिंदू लोग भी माथा टेक लेते हैं। फिर तो इसका मतलब क्या हुआ कि हम जितना पोलाइट हैं, जितने उदार हैं, जितने धैर्यवान हैं, उतना ही हमारी मजबूरी का फायदा उठाया जा रहा है।